हाय, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे trading strategy based on island pattern, यानी island pattern क्या होता है हम सबसे पहले उसके ऊपर बात करेंगे और हम island pattern को कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यानी उसके आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस पे हम बात करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि island pattern के बेसिस पे हम TRADING STRATEGY कैसे फॉर्म कर सकते हैं, हम उसके बेसिस पे कैसे ट्रेड ले सकते हैं, ये हमें ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में कैसे हेल्प करेगा, इन सब पॉइंट के ऊपर बात करेंगे। साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे यहाँ पे हम कौन सा टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या सारा टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर किस टाइम में यहाँ पे हमें TRADING STRATEGY फॉर्म करना है। तो इन सब पॉइंट के ऊपर हम इस वीडियो में एक एक करके बात करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे जो हम चार्ट पे आए वो एक्सिस बैंक के चार्ट पे आए और एक्सिस बैंक का ये डेली चार्ट है। तो यहाँ पे अगर आप गौर करेंगे तो हमें क्या आइडेंटिफाई करना है इस पैटर्न में सबसे पहले, तो island pattern आपका बनता कैसा है सबसे पहले मैं आपको बता दूं। यहाँ पे आपका डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है, फिर आपका एक रेंज बाउंड मूव इस तरीका देखने को मिलता है। फिर इसके बाद क्या होता है, प्राइस यहाँ से आपका अप साइड की तरफ निकलता है और जब इस रेंज को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकलता है तो यहाँ पे हम इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं, यानी जहाँ से डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुआ है इस टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे हम जा सकते हैं। तो यही कहलाता है आपका island pattern, यानी प्राइस जहाँ से गिरना स्टार्ट हुआ है वापस से उसी लेवल करीब आएगा। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपका एक रेंज बाउंड मूवमेंट दिखाता है, एक्युमुलेशन जोन होता है जहाँ पे पावर का ट्रांसफर होता है फ्रॉम सेलर्स टू बायर्स। तो इन सारे कॉन्सेप्ट को हम एक एक करके समझते हैं, लेकिन ये पैटर्न आइडेंटिफाई करने के लिए हमें इस तरह का मूव आइडेंटिफाई करना होगा चार्ट पे, जो कि काफी सिंपल है। तो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आना, सबसे पहले आपको डाउन ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है। तो देखिए डाउन ट्रेंड आपका यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है और यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। क्या इसके बाद इस तरह का पैरेलल मूव फॉर्मेशन कर रहा है? नहीं कर रहा। यहाँ पे देखिए अगर हम हाई को मार्क करें तो इस तरह का मूव हो गया, लो को मार्क करें तो ऐसा ऐसा मूव देखने को नहीं मिला। यहाँ पे अगर हम इसके हाई को मार्क करें और डाउन को मार्क करें, लो को मार्क करें, तो इस तरह का मूव का फॉर्मेशन दिखा है। तो ये लग रहा मेरा क्या island pattern का फॉर्मेशन करेगा, डाउन ट्रेंड है। इसके बाद देख सकते हैं ये हाई हो गया और ये लो हो गया, मतलब यहाँ पे मेरा क्या फॉर्म कर दिया, ये आपका island pattern का यहाँ पे फॉर्मेशन कर दिया। अब यहाँ पे हमें ब्रेकआउट के लिए जाना है और यहाँ पे ब्रेकआउट किस तरफ देखने को मिलेगा, हमें अप साइड की तरफ देखने को मिलेगा। अब क्यों देखने को मिलेगा ये चीज यहाँ पे हमें आइडेंटिफाई करना है। लेकिन उससे पहले यहाँ पे आपको एक और चीज बताना चाहूंगा कि ये जो पैटर्न है ये किस टाइम फ्रेम में इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे हमने जो टाइम फ्रेम लिया देख सकते हैं, डेली टाइम फ्रेम है, डेली चार्ट का टाइम फ्रेम है।
तो यहाँ पे हमें वैसा टाइम फ्रेम लेना जहाँ पे कैंडल में मैच्योरिटी हो। तो यहाँ पे आप चाहो तो इसको डेली टाइम फ्रेम प्रेफर करना, नहीं तो आप चाहो तो वन आवर वाले टाइम फ्रेम में भी जा सकते हो। One hour, two hour, one hour से नीचे नहीं जाना, क्योंकि वन आवर जैसे हम नीचे जाएंगे हमारा कैंडल का जो एक्यूरेसी लेवल होगा वो कम हो जाएगा, यानी कैंडल का जो मैच्योरिटी लेवल होगा वो कम हो जाएगा और फिर यहाँ पे हमें सही तरीके से एक्यूरेट कॉल नहीं मिलेगा। इसलिए मिनिमम यहाँ पे हम आवरली टाइम फ्रेम पे जा सकते हैं, इससे नीचे नहीं जा सकते। Daily four hour, two hour hourly chart में इसको आप यूज कर सकते हो। तो टाइम फ्रेम के लेकर जो डाउट है वो यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अब इसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग डिसीजंस कैसे ले सकते हैं, आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया। अब यहाँ पे हमने हाई को मार्क कर दिया, लो को मार्क कर दिया। अब यहाँ पे मूवमेंट कैसा हो रहा, प्राइस का कैसा मूव कर रहा वो समझिए। सबसे पहले प्राइस नीचे आ रहा है, that means तो यहाँ पे कौन हावी है, सेलर्स हावी है, और मार्केट किसके कंट्रोल में, सेलर्स के कंट्रोल में मार्केट अभी है। अब जैसे ही प्राइस यहाँ पे आया, इस पार्टिकुलर लेवल पे जाने के बाद प्राइस नीचे नहीं गिर रहा, that means तो ये जो एरिया है नीचे वाला वो किसका एरिया बन गया, वो यहाँ पे बायर्स का एरिया बन गया है। That means तो यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ पोजीशंस लेना है और ज्यादा ऊपर भी नहीं जा पा रहा, मतलब यहाँ पे बायर्स भी ज्यादा हावी नहीं है और सेलर्स भी ज्यादा हावी नहीं है। मतलब ये जो रेंज के बीच में प्राइस मूव कर रहा है ये हमें क्या दिखा रहा है कि अभी जितना स्ट्रेंथ बायर्स के पास है सेम स्ट्रेंथ सेलर्स के पास भी है। और उससे पहले क्या था, उससे पहले मार्केट सेलर्स के कंट्रोल में था, मतलब सेलर्स का स्ट्रेंथ ज्यादा था। तो यहाँ पे सेलर्स का जो स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज हुआ है और बायर्स का स्ट्रेंथ धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है और अभी दोनों का बराबर है। मतलब यहाँ पे स्ट्रेंथ गेन कौन कर रहा है, यहाँ पे स्ट्रेंथ बायर्स गेन कर रहा है और स्ट्रेंथ लूज कौन कर रहा है, स्ट्रेंथ लूज कर रहा है सेलर्स। बस आपको यही आइडेंटिफाई करना मार्केट में, जहां कहीं भी आपको डाउट लग रहा है कि हम कौन सा ट्रेड ले, आप इस तरीके से देखिए जो सिचुएशन आप देख रहे हैं उससे पहले कौन मार्केट को कंट्रोल कर रहा था और किसका स्ट्रेंथ कम हो रहा है, किसका स्ट्रेंथ ज्यादा हो रहा है। अगर बायर्स अपना स्ट्रेंथ इंक्रीज कर रहे हैं that means तो यहाँ पे अगर हमें ब्रेकआउट मिलता है तो मोस्ट प्रोबेबल चांस है कि ब्रेकआउट हमें अप साइड की तरफ मिलेगा, तो अप साइड की तरफ हम तैयार रहेंगे, लेकिन हमें डाउन साइड की तरफ भी मिल सकता है, इसलिए हमें दोनों तरफ रेडी रहना पड़ेगा। लेकिन जैसे हमने देखा कि ये पैटर्न बन रहा है तो यहाँ पे अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दे सकता है, तो यहाँ पे 70% चांसेस रहते हैं कि अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट मिलेगा, 30% चांस रहते हैं कि नीचे भी दे सकता है, क्योंकि इसका एक्यूरेसी आपका 70% करीब है, तो कभी-कभी आपका यहाँ पे एसएल भी हिट हो सकता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और जो कैंडल इसको ब्रेक करके ऊपर निकला उसका लोएस्ट पॉइंट यहाँ पे मेरा एसएल के रूप में काम करेगा, या नहीं तो आप इसके लोएस्ट पॉइंट को भी एसएल के रूप में रख सकते हो, इस पैटर्न का जो भी लोएस्ट पॉइंट है वो भी रह सकता है। अब यहाँ पे पहला टारगेट प्राइस ये होगा जहां से डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुआ था, दूसरा टारगेट प्रीवियस स्विंग हाई ये हो जाएगा, तीसरा टारगेट क्या है प्राइस उससे प्रीवियस जो स्विंग हाई है वो हो जाएगा, जो कि इसको हिट नहीं किया है। तो यहाँ पे हमने जो एंट्री लिया बाई साइड की तरफ 640 पे लिया, पहला टारगेट प्राइस था आपका लगभग यहाँ से 700 करीब, और दूसरा टारगेट प्राइस था आपका 740 करीब। तो यहाँ पे अगर हम 700 का भी प्रॉफिट लेते हैं, यहाँ पे भी अगर हम प्रॉफिट बुक करते हैं तो लगभग मुझे 60 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। 60 पॉइंट that means to 10% का प्रॉफिट मुझे यहाँ पे आसानी से मिल गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने कितनी आसानी से 9 से 10% का प्रॉफिट सिक्योर कर लिया। यहाँ पे कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, सबसे सिंपल पैटर्न है जिसको आइडेंटिफाई करना बहुत ही सिंपल है। अब यहाँ पे मैंने इस पैटर्न को ऑलरेडी ड्रॉ करके रखा है, आप देख सकते हैं ये पैटर्न को आप यहाँ पे क्लियर कट देख सकते हैं, ये पैटर्न आपका यहाँ पे विजुअल हो गया। शार्प ड्रॉप देखने को मिला, यानी प्राइस आपका इस तरीके से नीचे गिरना चाहिए। अगर प्राइस आपका ऐसे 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 से नीचे गिर रहा है तो फिर इसको काउंट नहीं करेंगे। प्राइस आपका एक लाइन में जैसे यहाँ पे गिरावट दिखा है वैसे, या फिर जैसे यहाँ पे गिरावट दिखा है वैसे गिरना चाहिए। दूसरा है कि इसके बाद आपका देख सकते हैं इस तरीके से बेस फॉर्मेशन होना चाहिए, या फिर इसको आप क्या बोल सकते हो, इसको आप यहाँ पे एकुमुलेशन फेज भी बोल सकते हो। अब एकुमुलेशन फेज हम क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे एकुमुलेट किया जा रहा है, यानी यहाँ पे एंट्री किया जा रहा है बड़े बड़े प्लेयर्स के द्वारा। यहीं पे वही जगह रहता है जहां पे लोग एंट्री करते हैं और यही सिचुएशन रहता है जहां पे परफेक्ट बाइंग जोन आपका बनता है। उसके बाद प्राइस ऊपर जाता है, आप इस तरीके से टारगेट अपना सेट कर सकते हैं। तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। इसके बेसिस पे आसानी से आप ट्रेड सेटअप ले सकते हैं, बस इसको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। उसके लिए मैं सिंपल प्रोसेस बताया, डाउन ट्रेंड, उसके बाद आपका इस तरह का पैरेलल चैनल या फिर पैरेलल लाइन बनना चाहिए। अगर हम हाई और लो को ज्वाइन करते हैं उसके बाद जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, आप यहाँ पे ब्रेकआउट के लिए अपसाइड मूव के लिए जा सकते हो। टारगेट प्राइस हमारा ये हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट है आपको समझ में आ गया होगा। इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो आगे और भी बनाएं नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।